आप सभी को जय मसीह की सुबह की प्रार्थना में हम आप सभी का स्वागत करते हैं। और जिस प्रकार से हमने रविवार के दिन संदेश को सुना था कि किस प्रकार से हमें क्रिसमस के लिए अपनी भेंटों को तैयार करना है और वास्तव में पिता परमेश्वर और प्रभु यीशु मसीह वो हमसे किस प्रकार की भेंटों को चाहते हैं, हम भी अपने हृदय की तैयारी वैसे ही करें और अपने हृदय की सुगंध को और उस शुद्ध सोने जैसे विश्वास को हम पिता परमेश्वर को अर्पित करें। क्रिसमस के दिन हम भी पिता परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे कि हम भी ऐसे विश्वास को प्राप्त करने पाएँ जो कभी भी ना बदले और हमारा प्रेम प्रभु यीशु मसीह के लिए वो कभी भी ना बदले। हम इन तमाम चीज़ों के लिए प्रार्थना करेंगे ताकि हम भी अपने हृदय की गहराई से उस सुंदर सुगंध को हम पिता परमेश्वर और प्रभु यीशु मसीह को अर्पित कर सकें और साथ ही हम भी इस संसार के लिए वो गंधरस बनने पाएँ जो बहुत सी आत्माओं को बचाने पाएँ। हम भी अपने हृदय को तैयार करने पाएँ। हम इन तमाम चीज़ों को याद करते हुए आज की प्रार्थना को अर्पित करेंगे। तो आइए आज की प्रार्थना को हम शुरू करते हैं। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और आज की प्रार्थना को करेंगे। हालेलुया। धन्यवाद पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं सचमुच में उन जीवन के वचनों के लिए जिनके द्वारा हमें बहुत सी गहरी आत्मिक बातों को सिखाते हैं कि किस प्रकार से हमें हर एक चीज़ों के लिए तैयारी करना है। और आपने हमें सिखाया बीते रविवार में कि किस प्रकार से क्रिसमस की उन तीन भेंटों को हमें तैयार करना है जो कि मजूसियों ने जब हमारे प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ उस समय चढ़ाया था। पिता परमेश्वर, अब हमने जाना कि वास्तव में सोने का अर्थ क्या है। पिता परमेश्वर, अब हम भी अपने विश्वास को उस शुद्ध सोने के समान बनाना चाहते हैं जो सचमुच में किसी भी परिस्थिति में नहीं बदलता। अब हम जान पाए कि सचमुच में जो सोना होता है वो किसी भी परिस्थिति में वो कभी भी नहीं बदलता, उसके अंदर जो गुण होते हैं वो कभी भी नहीं बदलते। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए कि हमारे पास भी ऐसा विश्वास और ऐसा प्रेम हो। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए कि हम भी अपने उस पहले प्रेम को कि जब हमने पहली बार प्रभु यीशु मसीह से प्रेम किया था, उस प्रेम को हम भी अपने हृदय में लगातार ऐसे ही रखना चाहते हैं। चाहे कोई भी परिस्थिति क्यों ना हो, हम कभी भी अपने प्रेम को प्रभु के लिए हम कभी भी ना बदलें। हम कभी भी किसी बात के लिए शिकायत ना करें, किसी भी बात के लिए संदेह ना करें अपने हृदय में। पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए कि हम भी इस स्थिर प्रेम को और उस स्थिर विश्वास को हम हमेशा अपने हृदय में थामे रहें। हम भी अपने विश्वास को जांचें कि हमारे पास किस प्रकार का विश्वास है, कि क्या हमारा विश्वास बदल जाता है या नहीं जब हमारे सामने मुश्किलें आती हैं। पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए कि हम इस बात को याद रखें कि पिता परमेश्वर वो हमसे चाहते हैं कि हमारे पास शुद्ध सोने के समान विश्वास हो जो पूरा सौ प्रतिशत शुद्ध सोने जैसा होता है, जो कभी भी बदलता नहीं, चाहे कोई भी परिस्थिति क्यों ना हो। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए कि हम भी वो स्थिर हृदय साधना चाहते हैं, चाहे कोई भी परिस्थिति क्यों ना हो तो भी हम अपने पिता परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहते हैं।
क्योंकि हमारे पिता परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह को हमारे लिए भेजा ताकि हमारा उद्धार हो। हम उद्धार के लिए हर एक स्थिति में अपने पिता परमेश्वर को और अपने प्रभु यीशु मसीह को हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि हमने उस सबसे बड़ी आशीष को पाया है अपने प्रभु के द्वारा कि हम उद्धार को प्राप्त किया। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए कि हम हर एक स्थिति में धन्यवाद दें और स्थिर विश्वास के साथ और बिना अपने प्रेम को बदले हुए हम सब लगातार आगे बढ़ने पाएँ। आप हमारी मदद कीजिए पिता परमेश्वर कि किसी भी स्थिति में हमारा विश्वास, हमारा भरोसा वो कभी भी बदले ना और कभी भी हमारा विश्वास वो ठंडा ना पड़े, वरन हर दिन आपके प्रेम को और आपके अनुग्रह को हम अपने हृदय में रखें और हमारा प्रेम और हमारा विश्वास वो हर दिन आपके ऊपर बढ़ता जाए। आप हमारी मदद कीजिए कि हम आपके वचनों का अभ्यास करें, जो कुछ भी आपने हमें बाइबल में दिया है, और हम अपने सच्चे विश्वास को अपने कार्यों के द्वारा दिखाने पाए। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए। हमने सुना कि हमें भी उस लोहबान के समान अपने हृदय की सुंदर सुगंध को आपको अर्पित करना है। पिता परमेश्वर, जब हमारे हृदय में तमाम पाप होते हैं, तमाम बुराइयां होती हैं, गुस्सा, जलन, दुर्भावना, ईर्ष्या, नफरत, अहंकार, तो हमारे हृदय की जो सुगंध होती है उसमें कोई भी खुशबू नहीं होती। वो एक गंदी बदबू के समान आपके सामने आती है पिता परमेश्वर, जिसे आप ग्रहण नहीं करते। आप हमारी मदद कीजिए कि हम भी अपने हृदय से उन तमाम बुराइयों को, उन तमाम पापों को हम भी दूर करना चाहते हैं और हम भी अपने हृदय की एक अच्छी सुगंध को अपने पिता परमेश्वर को अर्पित करना चाहते हैं, जिससे हम भी पिता परमेश्वर से और ज़्यादा प्रेम को प्राप्त करने पाए। पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए कि हम भी अपने हृदय में उन तमाम बुराइयों को पहचानें और पवित्र आत्मा की मदद के द्वारा हम भी अपने हृदय को पवित्र करने पाएँ, जिससे कि एक अच्छी और भली खुशबू वो हम आपको देने पाएँ। पिता परमेश्वर, आप उस सुगंध से प्रसन्न होते हैं जब हम दूसरों से प्रेम करते हैं, हम भलाई करते हैं, हम भी उस सुंदर सुगंध को आपके सामने अर्पित करना चाहते हैं। आराधना के समय पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए ताकि जब भी हम आराधना करते हैं हम अपने हृदय की सुंदर सुगंध को स्तुतियों के द्वारा आपको अर्पित करने पाएँ और साथ ही प्रार्थनाओं के द्वारा भी हम सुंदर सुगंध को आपको अर्पित करना चाहते हैं। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए कि हम पवित्र आत्मा की अगुवाई में होकर उन तमाम प्रार्थना को करने पाएँ, जिससे कि वो सुंदर सुगंध आपको पहुँचने पाए। पिता परमेश्वर, आप हम सबकी मदद कीजिए, आप हम सबको ताकत और अनुग्रह दीजिए। पिता परमेश्वर, सचमुच में आज ये संसार ये शारीरिक तौर से मर चुका है। हर एक आत्माएँ पिता परमेश्वर, अभी भी संसार में बहुत सी ऐसी आत्माएं हैं जो प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानती और वो ऐसे ही मर रही हैं। पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए कि हम भी संसार में वो ज्योति और वो नमक बनने पाएँ, कि हम भी इन अंत के दिनों में आपके सुसमाचार को हम करना चाहते हैं पिता परमेश्वर, और बहुत सी आत्माओं को अपने प्रभु यीशु मसीह के नज़दीक हम लेकर आना चाहते हैं।
पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए कि हम इन जीवन के वचनों को जो हमने अपने सीनियर पास्टर के द्वारा सुना है, हम भी दूसरों को इनके बारे में बताएं और बहुत सी आत्माएं वो प्रभु और बहुत सी आत्माएं वो प्रभु को ग्रहण करने पाए और इस प्रकार से हम अपने प्रभु की उस आत्मिक प्यास को बुझाना चाहते हैं। पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए कि आपके वचनों पर हम हर पल भरोसा रखें। जो भी आपने हमें बाइबल में आज्ञाएं दी हैं उन वचनों को हम अपने हृदय में थामे रहें और उसके अनुसार चलने पाएँ। पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए और हम सबको ताकत और अनुग्रह दीजिए। पिता परमेश्वर, आप ऊपर से हमें बुद्धि दीजिए ताकि हम इन तमाम कार्यों को करने पाएँ। आप पिता परमेश्वर, आप सबसे बढ़कर चाहते हैं कि हम अपने हृदय को आपको अर्पित करें। पिता परमेश्वर, इस संसार में ऐसा क्या है जो हम आपको दे? सब कुछ आपका ही है, लेकिन आप हमसे चाहते हैं कि हम भी अपने हृदय को आपको अर्पित करें, क्योंकि आपने मनुष्यों को इसीलिए बनाया है कि आप भी उनके साथ प्रेम को दे सके और उनके प्रेम को प्राप्त कर सके। और केवल यही तरीका है, जब हम वचनों का पालन करते हैं, आपकी आज्ञाओं के अनुसार चलते हैं, तो आप भी हमसे प्रेम करते हैं और आप भी हमारे प्रेम को ग्रहण करते हैं। इस तरीके से आप बहुतायत से आप अपनी संतानों को इस पृथ्वी पर भी हर एक चीज़ों में आशीषित करते हैं। पिता परमेश्वर, हम दोबारा से अपने प्रभु यीशु मसीह के उस प्रेम को और उस बलिदान को हम याद करते हैं कि हमारे प्रभु वो स्वर्गीय महिमा को छोड़कर, उन सभी चीज़ों को छोड़कर वो इस पृथ्वी पर आए, क्योंकि उन्होंने हमसे ऐसा प्रेम किया कि उन्होंने हमें अनंत जीवन दिया। हम अपने प्रभु के उस प्रेम को अपने हृदय में रखना चाहते हैं। इस प्रकार से पिता कि हमारे प्रभु ने जिस प्रकार से जीवन को जिया, उनके जीवन के द्वारा हम हर एक प्रकार के आशीषों को प्राप्त कर सकते हैं। हम याद रखें कि क्यों हमारे प्रभु यीशु मसीह वो चरनी में जन्मे, क्योंकि उन्होंने हमें उस आत्मिक भोजन को दिया। अब उस आत्मिक भोजन को हम हर दिन लेना चाहते हैं ताकि जो हमारी आत्मा है वो हष्ट पुष्ट बन सके पिता परमेश्वर, और वो आत्मिक तौर से समृद्ध बन सके। पिता परमेश्वर, आप हमारी मदद कीजिए। आप हम सबको ताकत और अनुग्रह दीजिए पिता परमेश्वर कि हम भी संसार में ज्योति और नमक बनने पाएँ और आपके नाम को बहुत आय से महिमा देने पाएँ। आप मदद कीजिए, हम आपका धन्यवाद करते हैं। आप सारी महिमा को लीजिए। प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करते हैं, आमीन। हम आप सभी का धन्यवाद करते हैं जो भी हमारे साथ इस सुबह की प्रार्थना में शामिल था। और हम भी अपने प्रभु से मिलने के लिए क्रिसमस के दिन हम भी अपने हृदय से उन सुंदर भेंटों को तैयार करें और अपने प्रभु यीशु मसीह को अर्पित करें। आप सबका धन्यवाद।